नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज 22 जनवरी है और सभी जानते हैं हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम लला जी की आज प्राण प्रतिष्ठा है। तो उस उपलक्ष्य में आज मैं बनाने जा रही हूँ मक्की और गुड़ का हलवा। ये स्वादिष्ट भी होता है और पौष्टिक भी होता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में तीन चौथाई कटोरी देसी घी को मेल्ट करके डाल लूँगी। घी को मेल्ट करके डालिएगा तभी माप सही होता है। और उसके बाद सेम उसी कटोरी से नाप करके एक कटोरी मक्की के आटे को छान करके कढ़ाई में डाल दूँगी। घी में मक्की का आटा डालने के बाद स्टार्टिंग में गैस की फ्लेम मीडियम रखूँगी और जैसी कढ़ाई हल्की गर्म हो जाएगी लगभग एक मिनट बाद मैं फ्लेम को लो कर दूँगी। और अब मैं फ्लेम को शुरू से लेके आखिर तक लो ही रखूँगी और इसे लगातार चलाते हुए भूनूंगी। देखिए अभी घी थोड़ा हमें कम लगता है, जैसे जैसे भुनेगा आटा घी रिलीज़ करता जाएगा। मुझे भूनते हुए लगभग तीन मिनट हो गए और देखिए आटे से घी रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है और इसी तरह हम भूनते रहेंगे। और अब देखिएगा मुझे आठ मिनट हो गए भूनते हुए। आठ मिनट बाद देखिए घी आटे के ऊपर अच्छे से तैर रहा है और इसका दाना भी एकदम ऐसा लग रहा है जैसे हम सूजी भून रहे हैं। ये भून के तैयार है। अब सेम कटोरी से नाप करके हम दो कटोरी गर्म पानी डालेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, पानी हमें गर्म करके डालना है, तभी हमारा मक्की के आटे का हलवा परफेक्ट बन करके तैयार होता है। और साथ में हम ये सेम कटोरी से नाप करके एक कटोरी गुड़ की शक्कर, जिसे jaggery powder भी कहते हैं, यदि आपके पास ये नहीं है तो आप गुड़ को क्रश करके डाल दीजिएगा और इसे अच्छी तरह से मिला लीजिएगा। देखिए मिनट बाद ही बिल्कुल ये एकदम अच्छे से मिल गया है और कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट हो गया। बस इसी तरीके से धीमी फ्लेम पर थोड़ा सा और भून लेंगे। अब हमारा हलवा तैयार है। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच dry ginger powder यानी कि सौंठ डाल देंगे, उससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है और अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए ये बिल्कुल बन करके तैयार है। वैसे मक्की का हलवा किसी भी फ्लेवर का मोहताज नहीं होता, लेकिन गुड़ डाला है तो इसमें ये dry ginger powder यानी कि सौंठ बहुत अच्छी लगती है। देखिए हमारा हलवा परफेक्ट बन करके तैयार है। इसने कढ़ाई को पूरी तरह से छोड़ दिया है और आप देख सकते हैं कितना लज्जतदार हलवा बन करके हमारा तैयार हुआ है। दोस्तों हलवा मक्की के आटे का हो, बाजरे के आटे का हो, चाहे गेहूं के आटे का हो, इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आटा देसी घी में भुनता है तो उसका अपना ही एक अलग अरोमा होता है। देखिए हलवा परफेक्ट तैयार है। अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट हलवा बन करके तैयार हुआ है। देखने में और खाने में बिल्कुल ये मूंग की दाल के हलवा जैसा टेस्ट आता है इसमें। और अब मैंने इसे निकाल लिया सर्विंग बाउल में। इसके बाद ये हमारा हलवा और सुंदर दिखे उसके लिए मैं काजू, बादाम और अखरोट की कतरन है उससे इसे गार्निश कर दूंगी। लीजिए हमारा परफेक्ट मक्की का हलवा रामलला के भोग के लिए तैयार है। तो आप भी मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार बनाइएगा और बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।